Everyone, welcome to our channel Stitching Diary. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इस baby skirt ki cutting और stitching. सो इसकी टॉप की वीडियो की cutting मैंने इससे पहले वाली वीडियो में डाला हुआ है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो मैं इसके लिंक वीडियो के एंड में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हैं इसे। तो चलिए अब skirt की cutting और stitching स्टार्ट करते हैं। तो इस skirt की जो मेज़रमेंट है कुछ इस तरह से है। इसके लिए मैंने नेट का फैब्रिक दो मीटर का लिया हुआ है और ये मेरी अस्तर का फैब्रिक है जो लगभग सत्तर से अस्सी सेंटीमीटर के बीच है। तो चलिए अब हम सबसे पहले अस्तर की cutting करेंगे। तो ये मैंने क्रेप में अस्तर लिया हुआ है और ये देखिए ये टू फोल्डेड है। अब हम इसे इस तरह से अच्छे से बैठा लेंगे और बैठा लेने के बाद हम इसे इसे ट्रायंगल शेप में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। सो, अच्छे से इसे फोल्ड करके हम बैठा लेते हैं। अब चलिए हम इसकी जो मेज़रमेंट है उसके अकॉर्डिंग इसकी मार्किंग करेंगे। तो ऊपर से हमें इस तरह से सिक्स इन हाफ इंच पे इस तरह से मार्क करना है। सो, इस तरह से घुमाते हुए पूरे में सिक्स इन हाफ इंच पे इस तरह से हल्का सा कर्व शेप में आएगा ये, इस तरह से मार्क कर लेंगे हम। अब यहाँ से हमें थर्टीन इंचेस पे मार्क करना है। सो, अस्तर का जो फैब्रिक है वो मेन फैब्रिक से हमारा वन इंच कम रहेगा, इसलिए मैं इसे थर्टीन इंचेस पे मार्क कर लूँगी और फिर इसे कट कर लेंगे हम। सो, देखिए इस तरह से मैंने इसे कट कर लिया है। अब हम इसे इस तरह से खोल लेंगे। एक साइड से ये जॉइंट है और एक साइड से ये खुला हुआ है। तो चलिए अब हम इसे मेन फैब्रिक की cutting करेंगे, मीन जो हमारा नेट का फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे। तो मैंने बताया हुआ था जो हमारा नेट का फैब्रिक है वो दो मीटर का है। तो अब इसे हम फोर फोल्ड कर लेंगे। सो, इस तरह से मैंने इसे फोर फोल्ड कर लिया है और साथ ही इसे पिनअप भी कर लिया है। तो चलिए अब नेट के फैब्रिक में हम यहाँ पे फोर्टीन इंचेस पे पहले मार्क कर लेंगे। सो, इस तरह से हमने फोर्टीन इंचेस पे यहाँ पे मार्क कर लिया है। अब हम इसे मार्किंग जहाँ हमने किया था उस वहाँ से हमें इसे इस तरह से फोल्ड कर लेना होगा। मीन्स हमें दो फैब्रिक इस तरह से कट करना है, इसलिए मैं यहाँ पे इसे फोल्ड कर ले रही हूँ। और फोल्ड करने के बाद हमें नीचे की साइड की cutting करनी होगी। मीन्स अगर आप फोल्ड ना करें तो 28 इंचेस का ये हम कट कर लेंगे और फिर हम इसे सेंटर से कट कर लेंगे।
अब चलिए हमारा जो सेकंड वाला जो बचा हुआ फैब्रिक है, इसे भी हम टू फोल्ड करेंगे इस तरह से। और चलिए इसे हम देख लेते हैं ये हमारा कितना इंचेस है। तो यहाँ पे हमें टेन इंचेस का फैब्रिक मिल रहा है। इसे भी हम सेंटर से कट करके इसे दो पीस कर लेंगे। अब चलिए अब हम इसे सिलेंगे। तो देखिए ये मैंने सबसे पहले फोर्टीन इंचेस वाला फैब्रिक लिया हुआ है। दोनों फैब्रिक को हम एक पे एक करके सिलाई लगाएंगे पहले साइड पे, और उसके बाद हमें इसमें फ्रिल बनानी है। तो चलिए हम इसे सिलाई करते हैं। सो हमें यहाँ पे एक साइड को सिल लेना है, जॉइंट कर लेना है। सो इस तरह से जॉइंट करने के बाद अब हम एक साइड से इसे इसमें फ्रिल बनाएंगे। फ्रिल बनाने के लिए हमें यहाँ पे धागा को अपना ढीला कर लेना होगा और पूरे में इसे सिलाई लगा लेनी होगी। सो देखिए इसके बाद हमें क्या करना है, हमें अपना एक धागा लेना है और इस तरह से इसे टानना है और इसी तरह से आपके पूरे में फ्रिल बनते हुए जाएगी। सो आपकी जो skirt है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप फ्रिल बना लें। सो देखिए यहाँ पे मैंने फ्रिल को तैयार कर लिया है अपने skirt के लिए। अब इसी तरह से जो हमें टेन इंचेस वाला नेट का फैब्रिक कट किया हुआ था उसे भी हम इसी तरह से फ्रिल बना के तैयार करेंगे। सो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों अपने नेट के फैब्रिक को तैयार कर लिया है। तो चलिए इसे अब हम अस्तर के बैठा करके सिलाई लगाएंगे। सो ये हमारा अस्तर है। अब हम इसे इस तरह से खोल लेंगे पूरा और पहले जो हमारा लंबा वाला फैब्रिक है, जिस जो हमारा फोर्टीन इंचेस वाला फैब्रिक है, सबसे पहले हम उसे इस तरह से बैठा के ऊपर में सिलाई लगाएंगे और फिर जो हमारा टेन इंचेस वाला फैब्रिक है उसके बाद हमें वो बैठा करके सिलाई लगाना है। इसी तरह से इसी पे हमें सिलाई लगा लेना है। सो देखिए मैंने दोनों को सिलाई लगा लिया है। अब हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। सो देखिए बेल्ट के लिए मैंने अपने फैब्रिक कट किया हुआ है और इसकी जो चौड़ाई है यहाँ पे थ्री इंचेस की है। तो सबसे पहले इसे अंदर की साइड से, जो अस्तर वाली साइड है वहाँ से हमें इस तरह से सिलना है और फिर इस तरह से घुमा करके हम सिलाई लगा लेंगे। सो देखिए यहाँ पे हमने बेल्ट तैयार कर लिया है। अब इसमें मैं ये वाली इलास्टिक डालने वाली हूँ, तो इसे पिन की हेल्प से हम डाल लेंगे। जो हमारा इलास्टिक है टोटल सेवनटीन इंचेस का है।
सो, अच्छे से दोनों साइड पे इलास्टिक मैंने डाल लिया है और दोनों को हम सिल करके अटैच कर लेंगे। सो, यहाँ पे मैंने इसे अटैच कर लिया है। अब हम इसे साइड की सिलाई दे देंगे और नीचे की ओर सबसे पहले मैं पिको करूँगी, उसके बाद मैं साइड की सिलाई दूंगी। तो चलिए इसके फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ मैं। सो देखिए यहाँ पे मैंने इसे सिल लिया है। अब इसे हम इस तरह से सीधा कर लेंगे और ये हमारा skirt बनकर रेडी हो गया है। सो होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक comment share कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, आने वाली हर अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक इस टॉप की cutting और stitching नहीं देखी है तो ज़रूर जाके देखें। Thank you.